हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि आप किस तरह से एक आर्टिकल लिख सकते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल शुरू से अंत तक देखिए और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। क्वेश्चन इस तरह से है, write an article in one hundred fifty to two hundred words suggesting ways and means to promoting education of girls in the country. You are Aditya, a social worker. तो सबसे पहले हेडिंग लिख देना है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है इंपॉर्टेंस ऑफ Girls Education. उसके बाद बाय देने के बाद अपना नेम मेंशन करना है या फिर क्वेश्चन में जो नाम रहेगा वही नेम यहाँ पर लिखना है। और सबसे पहले जो है इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ लिखा जाता है आर्टिकल लिखने के लिए। इस तरह से आप शुरू कर सकते हैं। Women mean one half of humanity. Women का अर्थ होता है कि वे पूरी मानवता की आधी होती हैं। All talks of national reconstruction are hollow without the education of girls. और गर्ल्स के एजुकेशन के बिना जो भी बातें होती हैं नेशनल रिकंस्ट्रक्शन की, वह होलो है, खोखला है। A nation can progress only when girls are educated. एक नेशन तभी प्रोग्रेस कर सकता है जब लड़कियां शिक्षित हो। So far it has been a male dominated society. अब तक जो है हमारा समाज मेल डोमिनेटेड रहा है। Women played only second fiddle to men in all walks of life. और जीवन के हर पड़ाव में, हर क्षेत्र में महिलाएं सिर्फ सेकंड फिडल की रोल अदा की हैं। However education has given them a new confidence. जो भी हो, एजुकेशन ने उन्हें एक नया कॉन्फिडेंस दिया है। The scenario is changing fast. अब जो परिदृश्य है वह बदल रहा है। The academic world is no longer the monopoly of men. अब जो एकेडमिक वर्ल्ड है उसमें सिर्फ और सिर्फ मेन का मोनोपोली नहीं रहा। More and more young women are coming forward to challenge the dominance of men. और मेन के डोमिनेंस को चैलेंज करने के लिए बहुत सारी महिलाएं आगे आ रही हैं। Educated girls and women are contributing to the welfare of society. और समाज के कल्याण में educated girls and women contribute कर रही हैं। They have proved to be better doctors, artists, administrators, academicians and engineers than many of their male counterparts. और अपने मेल काउंटरपार्ट्स की तुलना में वे एक अच्छी डॉक्टर, आर्टिस्ट, एडमिनिस्ट्रेटर्स, एकेडमिशियंस और इंजीनियर्स साबित हो रही हैं। However, complete literacy of women still remains a distant dream. जो भी हो, लेकिन पूर्ण शिक्षा महिलाओं की अभी भी एक दूर का सपना सा लगता है। The percentage of women's literacy among the scheduled castes and scheduled tribes and the economically weaker sections are very low. और अभी भी शिक्षा का दर जो है शेड्यूल्ड कास्ट के अंदर, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के अंदर और जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है उनके अंदर बहुत ही लो है, कम है।
Many state governments have given some special incentives to attract more and more girls to schools and college. और बहुत सारी राज्य सरकारों ने लड़कियों को स्कूल और कॉलेज की तरफ अट्रैक्ट करने के लिए बहुत सारे स्पेशल इंसेंटिव्स दिया जाता है, एक तरह से प्रोत्साहन दिया जाता है, कुछ पैसे दिए जाते हैं, साइकिल दी जाती है और भी बहुत कुछ। It is actually the need of the hour to exploit their skills and talents for national development. और वास्तव में यह समय की मांग है कि उनके पास जो स्किल्स है और जो उनका टैलेंट है उसको एक्सप्लॉइट किया जाए, उसका प्रयोग किया जाए नेशनल डेवलपमेंट के लिए। सो, उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा और इसी तरह की खास जानकारी के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि यह मेरा प्रयास आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। All right dear students, thanks for watching.